Hello fighters and welcome back to the channel. तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास सेवेंथ NCERT का chapter number two. Chapter number one हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ चैनल पे जाके एक बार आप चैप्टर नंबर वन और NCERT क्लास सिक्स की भी हिस्ट्री के दो चैप्टर्स कंप्लीट किए जा चुके हैं, उनको प्लीज़ जाके देख लें। तो अभी हम इस वीडियो में ये चैप्टर जो है वो शुरू करते हैं। तो पहले बताया गया है करीब सेवेंथ सेंचुरी में काफ़ी सारी डायनेस्टीज़ जो हैं वो एमर्ज होके सामने आई थी। ये लोकेशन दिया हुआ है जिसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। अब कहा गया है एमरजेंस ऑफ न्यू डायनेस्टीज़, नई डायनेस्टीज़ क्या-क्या थी वो देखते हैं। जो सेवनटीन्थ सॉरी जो सेवन जो सेवेंथ सेंचुरी थी उसमें ज़्यादातर होते क्या थे, बिग लैंडलॉर्ड्स होते थे या फिर वॉरियर चीफ्स जो थे डिफरेंट रीजन के कौन सब कॉन्टिनेंट में वो निकल के आए थे। और जो आपके एग्जिस्टिंग किंग्स थे, ठीक है जी, जिनको काफ़ी बार ऐसे एक्नॉलेज किया जाता था जैसे कि वो सबॉर्डिनेट्स या फिर समंताज हों, ठीक है जी। और साथ ही साथ उनसे एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो गिफ्ट्स लेके आएँ अपने किंग के लिए या फिर अपने ओवरलॉर्ड के लिए, जो और जब जब भी उनके कोर्ट में आए तो वो प्रवो, प्र, क्या बोलते हैं, गिफ्ट्स लेके आए। और इसके बदले में होगा क्या, इसके बदले में वो उन्हें मिलिट्री सपोर्ट जो है प्रोवाइड कराएँगे। और धीरे धीरे जैसे हो, होता क्या क्या गया, जब समंताज ने पावर को गेन करना शुरू किया और वेल्थ को गेन करना शुरू किया तो उन्होंने खुद को महासमंताज या फिर महामंडलेश्वर जो है वो घोषित कर दिया। अब ये होते कौन थे, ये एक तरह से ग्रेट लॉर्ड होते थे किसी सर्कल के या फिर किसी रीजन के। कभी-कभी तो ये खुद को एक इंडिपेंडेंस भी बताया करते थे कि बहुत हम इंडिपेंडेंट हैं, किसी के हम गुलाम नहीं हैं, हमारा कोई ओवरलॉर्ड नहीं है। कभी-कभी खुद को ये ऐसे भी बताया करते थे। अब इसमें एक एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया है, जो डेक्कन के राष्ट्रकूटास थे उनके बारे में बताया गया है। इनिशियली जो है वो सबॉर्डिनेट थे किसके, चालुक्यास, कर्नाटका के चालुक्यास के अंदर ये सबॉर्डिनेट थे। लेकिन करीब मिड एट्थ सेंचुरी में जो दांती दुर्ग है, एक राष्ट्रकूटा चीफ जो है उसने क्या किया, चालुक्यास को ओवरथ्रू कर दिया अपने ओवरलॉर्ड से और परफॉर्म किया एक रिचुअल जिसका नाम था क्या, हिरण्यगर्भा, जिसका मतलब होता है गोल्डन वॉर्म। और जब ये रिचुअल परफॉर्म किया जाता है ब्राह्मणास की, मतलब ब्राह्मण्स की हेल्प से, तो ऐसा माना जाता है कि लीड करता है एक तरह से rebirth of sacrifices as Kshatriya, ठीक है जी।
भले ही वो क्षत्रिय बॉर्न ना हुए हो बट वो रीबर्थ लेंगे एज क्षत्रिय जैसे। कुछ और केसेस में जिसमें कि जो मेन है वो एंटरप्राइजेस फैमिलीज से आते थे और अपनी मिलिट्री स्किल्स के थ्रू वो किंगडम में एंट्री तो ले लेते थे, ठीक है। इसमें एग्जांपल दिया हुआ है किसका, कादम्बना मयूर शर्मन का और गुजरात प्रतिहारा हरि हरिचंद्रा जो है वो ब्राह्मण्स ब्राह्मण्स थे, लेकिन उन्होंने अपने ट्रेडिशनल जो भी उनके ट्रेडिशनल प्रोफेशंस थे उनको गिव अप कर दिया, कर लिया और क्या किया, वो आर्म्स में उन्होंने पार्टिसिपेशन लिया और सक्सेसफुली उन्होंने एक किंगडम जो है कर्नाटका में और राजस्थान में बना लिया। मतलब जो ये कादम्बा थे इन्होंने कर्नाटक में और जो आपके हरिचंद्रा थे इन्होंने राजस्थान में अपने जो उनका ट्रेडिशनल ब्राह्मण थे ये इसको छोड़ के जब इन्होंने आर्म्स को तरफ मतलब मिलिट्री की तरफ रुख किया तो उन्होंने एक किंगडम स्टेबलाइज कर लिया। एडमिनिस्ट्रेशन इन द किंगडम्स की बात करी गई है। काफ़ी सारे नए किंग जो हैं उन्होंने एक हाई साउंडिंग टाइटल जो है वो अडॉप्ट कर लिया, जैसे कि महाराजा अधिराज, ठीक है जी, तिरुभुवना चक्रा चक्रावर्तिन, ये सब नाम जो है ना ले लिए ऐसे, और कई सारे नाम जो है उन्होंने खुद के नाम के लिए अडॉप्ट कर लिए। हालाँकि इन सब क्लेम्स के बाद भी जो जो होती थी शेयर्ड पावर जो होती थी वो समंथाज के साथ साथ कहीं ना कहीं पीजेंट्स, ट्रेडर्स और ब्राह्मण्स के साथ भी एसोसिएट थी। या फिर कहें कि इन सारे के सारे हर एक स्टेट में जो रिसोर्सेज थे वो ऑब्टेन ही किए जाते थे प्रोड्यूसर्स के द्वारा। और प्रोड्यूसर्स थे कौन-कौन, जैसे कि पीजेंट्स हो गए, कैटल कीपर्स हो गए, आर्टिसंस हो गए, जो कि हमेशा मतलब most of the time persuaded होते थे या फिर कंपेल किए जाते थे कि वो अ, जो भी प्रोड्यूस कर रहे हैं उसका कुछ पार्ट जो है वो दें, ऐसा उनको फोर्स किया जाता था। और कभी-कभी तो वो इसको क्लेम करते थे कि ये रेंट है, और ये रेंट किस चीज़ का है, ये रेंट इसलिए है क्योंकि जो लॉर्ड है, जो ओवर लॉर्ड है, ये लैंड पूरा उनका है और आप इस पे कुछ भी प्रोड्यूस कर रहे हो। रेवेन्यू जो है वो भी कलेक्ट किया जाता था ट्रेडर्स के थ्रू। अब बताया गया कुछ करीब four thousand, sorry four hundred years के टैक्सेस के बारे में बात बताया गया है। जो एक चोलास का इंस्क्रिप्शन है जिन्होंने रूल किया था तमिलनाडु में, जो कि करीब 400 साल पहले का बात बताता है, वो रिफ़र करता है कुछ डिफरेंट काइंड ऑफ टैक्सेस को, और जिसमें से मोस्ट फ्रीक्वेंट मेंशन टैक्स है वो है वेट्टी का टैक्स, जो कि कैश के फॉर्म में तो नहीं लिया जाता था बल्कि फोर्स्ड लेबर के फॉर्म में लिया जाता था, और कादामई जो कि एक तरह से लैंड रेवेन्यू था।
और ये जो टैक्सेस हैं ये हैचिंग पे होते थे, मतलब हाउस के हैचिंग पे होते थे, और use of ladder to climb palm trees के भी होते थे। सेस होता था succession to family property etcetera में भी। क्या ये सब टैक्सेस आज भी एग्जिस्ट करते हैं या नहीं करते हैं, क्वेश्चन पूछा गया बुक में। अब आप बताओगे मुझे अब एग्जिस्ट करते कि नहीं करते हैं, और कौन कौन से टैक्सेस जो एग्जिस्ट करते हैं ये भी बताओगे तो अच्छा रहेगा। ये जो रिसोर्सेज थे जो मोस्टली यूज़ किए जाते थे कि किंग के जो भी इस्टेब्लिशमेंट हो रहा है उसमें वो फाइनेंस कर सके, फाइनेंस के जैसे, और साथ ही साथ कंस्ट्रक्शन ऑफ टेंपल और फोर्ट्स के लिए भी यूज़ किया जाता था इन इन रिसोर्सेज का। और कभी-कभी फाइट के टाइम पे भी जब वॉर्स होते तब भी यूज़ किया जाता था। और इनसे एक्सपेक्ट किया जाता था कि जो भी अगर वॉर हो रही है तो ऐसा एक्सपेक्टेड था कि जो भी एक वेल्थ होगी, ठीक है, उसको उसको एक्विजिशन करना है, ठीक है जी। ये सब चीज़ें होती थी वॉर के टाइम पे। और जो फंक्शनरीज होते थे रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए वो जनरली इन्फ्लुएंशियल फैमिली से ही रिक्रूट किए जाते थे। और जो पोजीशन होती थी मोस्टली ये हेरिडेटरी होती थी। हेरिडेटरी का मतलब है अगर आपके फादर कुछ काम करते हैं तो सेम काम आप भी करोगे और आपके बच्चे भी सेम काम करेंगे, तो ये हेरिडेटरी होता है। और कभी-कभी और बहुत बार ये चीज़ आर्मी के लिए भी यही होती थी, मतलब आर्मी में भी कुछ चीज़ें हेरिडेटरी होती थी। और कुछ केसेस में तो क्लोज जो रिलेटिव्स होते थे किंग के, वही ये सारी पोजीशंस को होल्ड कर लिया करते थे। प्रशस्तीज एंड लैंड ग्रांट्स के बारे में बताया गया है। प्रशस्तीज जो होती हैं उनमें बहुत ही डिटेल में चीज़ें लिखी होती हैं जो कि भले लिटरली ट्रू ना हो, ऐसे भी कुछ चीज़ें लिखी होती हैं जिसमें ज़्यादातर चीज़ें वो बताई जाती हैं कि जो रूलर था उसने खुद को बहुत ही कैसे काम किए, क्या क्या काम किया और ख़ुद को बहुत ही बढ़ा चढ़ा के बताता था। जैसे कि बहुत ही चीज़ों को जीता, बहुत बड़ा योद्धा है, बहुत ही ताकतशाली है, बलवान बलवान है, ये सब करके बताते थे। ज़्यादातर जो ये आपके प्रशस्तिज हैं कंपोज की जाती थी किसी अच्छे ब्राह्मण के द्वारा जो कि ओकेशनली हेल्प भी करते थे किंग के एडमिनिस्ट्रेशन में। नेक्स्ट आते हैं, ये हमारे काम का नहीं है, फिर भी वो देख लो अब है क्या, नागभट्टा के बारे में। काफ़ी रूलर्स जो है डिस्क्राइब किया है उन्होंने अपनी अचीवमेंट्स को प्रशस्तिज में, ठीक है जी। लेकिन एक प्रशस्ति इसमें है जो कि संस्कृत भाषा में लिखी गई है और यह मध्य प्रदेश के ग्वालियर में पाई गई है। इसमें पूरा का पूरा बताया गया है नागभट्टा के बारे में। अब इनके बारे में क्या है ये सब आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आगे पढ़ते हैं। बट अगर कभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए कि नागभट्टा जो थे इनकी प्रशस्ति वगैरह कहाँ पाई गई थी, तो ग्वालियर में किसकी पाई गई थी, कौन सी लैंग्वेज में थी, तो बेसिकली आपको पता होना चाहिए।
और होता क्या था, जो किंग्स थे कभी-कभी ब्राह्मण्स को रिवॉर्ड भी दिया करते थे। और ये रिवॉर्ड होता कैसे था, ये रिवॉर्ड होता था ग्रैंड ऑफ लैंड का। इनमें और जो, जो इन सब का रिकॉर्ड होता था ये, ये कहाँ पर रखा जाता था, कॉपर प्लेट्स में रखा जाता था। और ये कॉपर प्लेट्स जो हैं बहुत ही संभाल के रखी जाती थी। जो ये आपको प्लेट्स दिख रही हैं ये, ये कॉपर प्लेट्स हैं, ठीक है जी, ये कॉपर प्लेट्स हैं लगभग। इनमें जो चीज़ें लिखी जाती थी वो संस्कृत और पार्शली तमिल में लिखी जाती थी। बहुत ही सिक्योर माना था इनको, ये प्रशस्ति, ये सॉरी डॉक्यूमेंट्स होते थे आपके एक तरह से। आगे बढ़ते हैं हम। अब होता क्या था, करीब ट्वेल्थ जो हमारी सेंचुरी थी, जो कि एक तरह से संस्कृत पोम कंटेन करती थी, कुछ हिस्ट्री ऑफ किंग्स की भी जिन्होंने कश्मीर में रूल किया उनके बारे में बताया गया है। ये बेसिकली कंपोज की गई थी एक ऑथर के द्वारा जिनका नाम था कल्हाना। इन्होंने बहुत ही वैरायटी ऑफ रिसोर्स, बहुत ही वैरायटी ऑफ सोर्सेज यूज़ किए हैं, जिनमें आपके इंस्क्रिप्शंस, डॉक्यूमेंट्स, आई विटनेस के अकाउंट्स, इन सबको यूज़ करके इन्होंने पोम लिखी हैं, कंपोजिशंस लिखे हैं। बाकी राइटर्स की तरह जो प्रशस्ति इन्होंने लिखी उनकी तरह इन्होंने काम नहीं किया, बल्कि इन्होंने कई रूलर्स के जो उनकी पॉलिसीज़ थी, जो भी उनका काम करने का तरीका था, उसको इन्होंने काफ़ी कभी-कभी क्रिटिसाइज़ भी किया था। वे वॉरफेयर फॉर वेल्थ के बारे में बात करते हैं हम। अभी अभी जो चीज़ें हमने देखी इनमें से आपको अब तक ये समझ में आ ही गया होगा कि कोई भी एक रूलर जो है वो एक एक ही रीज़न तक लिमिटेड नहीं था। अगर आज वो कहीं रूल कर रहा है तो उसकी निगाहें ज़रूर किसी न किसी अलग रीज़न पे रहती थी। और इसी के टाइम पे क्या होता था, ये उस एरिया को कंट्रोल करने की कोशिश भी करते थे। एक पर्टिकुलरली प्राइज्ड एरिया जो कि सिटी ऑफ कन्नौज है गंगा वैली में, उसके बारे में बात करी गई है। देखते हैं क्या सेंचुरीज़ तक जो रूलर्स हैं जो कि गुर्जारा प्रतिहाराज, राष्ट्रकूटाज और पायला पाला डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, वो एक दूसरे से लड़ा करते थे सिर्फ इसलिए क्योंकि वो अपना कंट्रोल जमाना चाहते थे कन्नौज पे। ठीक है जी। चूँकि और चूँकि यहाँ पे तीन पार्टीज जो है हमेशा लड़ती रहती थी, बहुत ही लंबा कन्फ्लिक्ट था इनके इन इनके बीच में, तो हिस्टोरियंस ने इनको अक्सर डिस्क्राइब किया है त्रिपार्टाइट स्ट्रगल के नाम से। ठीक है जी। अभी हम आगे देखने वाले हैं कि जो रूलर्स हैं उन्होंने काफ़ी रूलर्स ने ट्राई किया कि वो उनकी पावर्स को डिमॉन्स्ट्रेट कर सकें और जो भी आ, कैसे डिमॉन्स्ट्रेट कर सकें, क्योंकि जो लार्ज टेंपल है उनको रिसोर्सेज को कलेक्ट करके या फिर वहाँ पे अगर अपना टेंपल लार्ज टेंपल बना देंगे तो वो उनके पावर्स को डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं। तो जब भी कोई अटैक होता था, मतलब एक किंग किसी दूसरे किंग पे अटैक करता था, तो जो बेसिकली टारगेट होता था वो लार्ज टेम्पल्स ही होते थे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी एक्सट्रीमली रिच चीज़ें पाई जाती थी।
और साथ ही साथ जो एक बहुत ही बेस्ट नोन रूलर थे वो थे सुल्तान महमूद ऑफ गजनी अफ़गानिस्तान के। इन्होंने रूल किया था 1997 से 1030 तक और अब उन्होंने अपना कंट्रोल एक्सटेंड किया था लगभग आ, कुछ सेंट्रल सेंट्रल एशिया के पार्ट्स में, ईरान में और north western part of subcontinent में। इन्होंने सब कॉन्टिनेंट के आई मीन सब कॉन्टिनेंट में लगभग हर साल कहीं ना कहीं रेड डाली है। और जो इनका टारगेट था वो मोस्टली वेल्दी टेम्पल्स होते थे, इसमें कि आपका सोमनाथ गुजरात का टेंपल भी इंक्लूड है। जो ज़्यादातर वेल्थ थी महमूद की वो कैरी उन मतलब ले ली गई थी, जो कि जो कैपिटल सिटी उन्होंने गजनी बनाई थी उसमें ही यूज़ हो गई थी। और साथ ही साथ वो और ज़्यादा चीज़ों को जब जानने में उत्सुक थे और ज़्यादा लड़ाइयाँ करना चाहते थे, लोगों को जीतना चाहते थे, मंदिरों को जीतना चाहते थे। और इन सबको एक स्कॉलर है, इनका नाम है अल बिरूनी, उन्होंने एक अकाउंट उन्होंने लिखा हुआ है इन सब के बारे में। ये जो अरेबिक वर्ड है इसको नाम इसको नाम दिया गया है किताब अल हिंद। किताब अल हिंद का नाम दिया गया है, जो कि एक जैसे इम्पॉर्टेंट सोर्स भी बना है हमारे हिस्टोरियंस के लिए। ठीक है जी, इसको लिखने के लिए उन्होंने संस्कृत स्कॉलर से भी कंसल्ट किया था। एक और किंग के बारे में बताया गया है जो कि इन वॉरफेयर में एंगेज था, वो था कौन? चाहमंस, और इनको बाद में चौहान्स के नाम से भी जाना गया, जिन्होंने करीब जिन्होंने लगभग दिल्ली और अजमेर के आसपास के रीजन में रूल किया। इन्होंने अपने आ, अपना कंट्रोल को एक्सपैंड करने के लिए, मतलब वेस्ट में और ईस्ट में अपने अपने कंट्रोल को एक्सपैंड करने के लिए काफ़ी काफ़ी चीज़ें करी थी और इनको अपोज किया गया था चालुक्याज ऑफ गुजरात और गाहदवालाज ऑफ वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के द्वारा। जो बेस्ट नोन चाहमांस रूलर थे वो थे पृथ्वीराज थ्री, जो कि जिन्होंने डिफेंड किया था एक अफगान रूलर जिनका नाम था सुल्तान महमूद गोरी वन वन नाइन वन में, लेकिन इसके बाद ही वो नेक्स्ट ईयर हार भी गए थे, मतलब 1192 में वो हार भी गए थे। एक क्लोजर लुक देते हैं चोलास के बारे में। ये फ्रॉम फ्रॉम उरायूर टू थंजावुर के बारे में बताया गया है। आखिर हमें पता कैसे चलता है कि चोलास का जो राइस का पावर का राइज था वो हुआ कैसे? एक माइनर चीफली फैमिली जिसको हम जानते हैं मुत्तारियार के नाम से, इन्होंने अपनी पावर को रखा कावेरी डेल्टा के आसपास थी इनकी पावर। ये कांचीपुरम में जो पल्लवा किंग था उनके सबॉर्डिनेट थे। वहीं जो विजयाला है जो कि बिलोंग करते थे ancient chiefly family of Cholas जो कि उराई उरायूर के थे, इन्होंने कैप्चर कर लिया डेल्टा किससे? मुत्तारियार से, जो कि in middle of ninth century में। उन्होंने उन्होंने टाउन बनाया जो किसका नाम था? थंजावुर, और एक टेंपल बनाया गॉडेस निशुम्भासुंदिनी का, ठीक है जी। जो सक्सेसर थे विजयाला के, उन्होंने कॉन्कर्ड कर लिया नेबरिंग रीजन को और किंगडम जो है अपने साइज में और पावर में ग्रो होता गया। जो पांड्याज और पल्लवाज की जो टेरिटरीज थी साउथ में और नॉर्थ में भी इनके किंगडम का कुछ पार्ट बनता चला गया। राजराजा वन जो है इनको कंसीडर किया जाता है पावरफुल चोला रूलर, जो कि किंग बने थे 1985 में, और उन्होंने अपना कंट्रोल जो है एक्सपेंड किया था over most of these areas. उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द एम्पायर. जो राज राजा के बेटे थे राजेंद्र वन, उन्होंने उनकी पॉलिसी को कंटिन्यू किया और और साथ ही साथ गंगा वैली पे भी रेड किया और श्रीलंका पे भी और साथ ही साथ साउथ ईस्ट एशिया की कुछ कंट्रीज़ पे भी, और इस चीज़ के लिए उन्होंने नेवी को भी डेवलप किया था। Splendid temple and bronze sculpture के बारे में बताया गया है। कुछ बिग टेंपल हैं थंजावुर के और गंगाई कोंडा चोलापुरम के, जो कि बिल्ड किए गए थे राजराजा और राजेंद्र के द्वारा। बहुत ही आर्किटेक्चरल और स्कल्पचर मार्वल्स हैं। चोला टेंपल जो है बहुत ही एक तरह से न्यूक्लियाई बन गया, settlement of grew around them, ठीक है जी। एक तरह से सेंटर था क्राफ्ट प्रोडक्शन का। टेंपल जो है उनको साथ ही साथ एंडोट कर दिया गया land by rulers as well as by others. ये जो प्रोड्यूस थे इस लैंड के, इस लैंड के वो मेंटेन किए जाते थे और मेंटेन किए जाते थे सारे के सारे स्पेशलिस्ट के द्वारा, जो कि इस टेंपल में वर्क करते थे और आसपास के एरिया में रहा भी करते थे, जैसे कि आपके प्रीस्ट हो गए, गार्लैंड मार्कर मेकर्स हो गए, कुक्स हो गए, स्वीपर्स हो गए, म्यूजिशियंस, डांसर्स एक्सेट्रा। दूसरे शब्दों में बात करें तो जो टेम्पल टेंपल है वो केवल प्लेस ऑफ वर्शिप नहीं रह गया, बल्कि एक तरह का हब ऑफ इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल लाइफ का ही बन गया। इन सब क्राफ्ट्स, इन जो भी क्राफ्ट एसोसिएशंस हैं टेंपल के साथ, इन सब में जो ब्रॉन्ज मेकिंग इमेज था बहुत ही बहुत ही अलग तरह की कलाकारी थी। चोला जो है ब्रॉन्ज इमेज को एक बहुत ही ज़्यादा मतलब चोला की जो ब्रॉन्ज इमेज है उसको वर्ल्ड में बहुत ही फाइनेस्ट काम माना जाता है, ठीक है जी। एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन की बात करते हैं, जो मोस्ट ऑफ द अचीवमेंट है चोलास की वो वो इन्हीं नए डेवलपमेंट की वजह से, मतलब एग्रीकल्चर में जो नए डेवलपमेंट हुए उसी की वजह से पॉसिबल हो पाया, ठीक है जी। कावेरी जो रिवर कावेरी है उसकी ब्रांचेस ने जो कि काफ़ी छोटे छोटे चैनल्स में निकल गई, बे ऑफ बंगाल में जाने से पहले इसकी वजह से हुआ क्या, पानी का जो फ्लो था वो बहुत ही अच्छे से होने लगा और इससे एग्रीकल्चर को, एग्रीकल्चर का जो मॉइस्चर चाहिए वो बहुत ही अच्छा होने लगा। मॉइस्चर अच्छा लगा तो बेसिकली ये राइस के कल्टीवेशन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया। ऑल्दो अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें तो पहले तमिलनाडु के बाकी पार्ट्स में पहले ही डेवलप हो चुका था, लेकिन ये सब चीज़ें केवल कब से आने शुरू हुई, फिफ्थ या फिर सिक्स सेंचुरी के एरिया में, टाइम पे जब ये एरिया है बहुत ही लार्ज स्केल कल्टीवेशन के लिए ओपन हो गया। फॉरेस्ट को भी क्लीन किया जाने लगा कुछ रीज़न में, सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर करने के लिए ही। आगे बढ़ते हैं हम और साथ ही साथ कुछ ऐसी चीज़ें बनाई गई जिससे जिससे कि फ्लडिंग्स को रोका जा सके और कैनाल्स बनाए गए जिससे कि हम वाटर को फील्ड तक आराम से लेके आया जाने लगे। और बेसिकली होता क्या था, साल में दो बार क्रॉप जो है उगाई जाती थी यहाँ पे। काफ़ी सारे केसेस में वाटर क्रॉप्स को आर्टिफिशियली भी पानी दिया जाने लगा था। काफ़ी सारी वैरायटीज़ को यूज़ किया जाता था इरिगेशन के लिए। काफ़ी काफ़ी एरियाज़ में जो है कुएँ भी खोदे गए थे। साथ ही साथ काफ़ी प्लेसेस पे काफ़ी बड़े टैंक्स जो है उनको भी बनाया गया था जिसमें कि रेन वाटर को कलेक्ट किया जा सके। इस तरह से जो इरिगेशन वर्क है उसमें उसको करने के लिए बहुत ही प्लानिंग और ऑर्गेनाइज लेबर और रिसोर्सेज की ज़रूरत थी। साथ ही साथ वर्क वर्क को मेंटेन करने के लिए भी और पानी कैसे आएगा, कहाँ तक शेयर किया जाएगा, इसको भी डिसाइड करने के लिए बहुत ही इंटेलिजेंस चाहिए। इन सब के बारे में ही बात की गई है। नेक्स्ट है the administration of the empire की बात की गई है। अब बात की कि आखिरकार जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको ऑर्गेनाइज किया कैसे जाता था। जो सेटलमेंट ऑफ पीजेंट्स है जिनको हम उर के नाम से भी जानते हैं, ये बहुत ही प्रॉस्परस बन गया जैसे जैसे इरिगेशन एग्रीकल्चर जो है वो बढ़ता गया वैसे वैसे। जो जो इन विलेजेस का एक ग्रुप था उन्होंने बहुत ही लार्ज यूनिट कन्वर्ट कन्वर्ट कर ली खुद को, जिसका नाम दिया गया नाडु। जो विलेज काउंसिल थी या फिर जो नाउ और जो नाडु थे, ठीक है, वो काफ़ी सारी सेवरल एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस को भी करते थे, जिस, जिसमें से आपका डिस्पेंसिंग जस्टिस और कलेक्टिंग टैक्स भी इंक्लूड था। जो रिच पीजेंट्स थे वेलालाज कास्ट के, वो एक्सरसाइज करते थे कुछ ना, ना, कुछ नाडु के अफेयर्स को, वो भी किसके सुपरविजन में, supervision of the central Chola government. जो चोला किंग्स थे उन्होंने कुछ रिच लैंड ओनर्स भी को, को नए टाइटल्स भी दिए, जैसे कि मुवेन मुवेंदावालेन, ठीक है जी। और एक तरह से इस इनसे इनको रिस्पेक्ट मिली और ज़्यादा रिकग्निशन भी मिला। आगे आते हैं टाइप्स ऑफ लैंड के बारे में। चोला इंस्क्रिप्शंस में क्या है, काफ़ी ज़्यादा तरह की लैंड कैटेगरीज को बताया गया है, जैसे कि वेलान वागई, ये होता था लैंड किसका, नॉन ब्राह्मण ब्राह्मण पीजन्स का। ब्रह्मदेय होता था जो कि ब्राह्मण्स को गिफ्ट दे दिया था लैंड। शाला भोगा वो होता था जहाँ की स्कूल के मेंटेनेंस के लिए जो लैंड दिया जाता था उसको कहा, कहा जाता था। और जो टेंपल को गिफ्ट दिया जाता था लैंड, उसका नाम था देवादाना। और जो लैंड डोनेट किया गया था जैन इंस्टीट्यूशन को, उनका नाम था पालीचंदम। आगे बढ़ते हैं, हमने देख लिया कि कैसे जो ब्राह्मण्स थे उन्होंने काफ़ी सारे लैंड को रिसीव किया, एज ए ब्रह्मदेया रिसीव किया, और इसके फलस्वरूप हुआ क्या, जो ब्रह्मास थे काफ़ी लार्ज नंबर ऑफ ब्रह्मा ब्रह्मास जो थे वो सेटल हो गए कावेरी वैली के आसपास और other parts of South India. हर एक ब्रह्मदेय जो है वो लुक आफ्टर किया जाता था एक असेंबली के द्वारा या फिर सभा के द्वारा, किस वो भी इसमें इसमें प्रोमिनेंट ब्राह्मण लैंड होल्डर्स होते थे। ये असेंबलीज जो है बहुत ही इफेक्टिवली काम किया करती थी। इनके जो डिसीजंस थे वो काफ़ी डिटेल में इंस्क्रिप्शंस में लिखे जाते थे, रिकॉर्ड किए जाते थे, या फिर कभी-कभी टेंपल की वॉल पे भी लिख दिए जाते थे। जो एसोसिएशंस था ट्रेडर का, इनको हम नागाराम्स के नाम से जानते थे और ये, ये ओकेशनली परफॉर्म करते थे एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन टाउन में। जो इंस्क्रिप्शन मिले हमें उत्तर मेरूर इन चिंगपेलू डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु से, वो एक तरह से डिटेल डिटेल प्रोवाइड करते हैं कि किस तरह से सभा जो है ऑर्गेनाइज की जाती थी। सभा जो है उनकी सेपरेट कमिटीज़ होती थी इरिगेशन काम को देखने के लिए, गार्डन को देखने के लिए, टेंपल को देखने के लिए। और साथ ही साथ जो इन कमिटीज़ की जो चीज़ें हैं बहुत ही मतलब लिखी जाती थी पाम लीफ के ऊपर, इनको अर्दन अर्दन वेयर पॉट में रखी जाती थी, जिससे कि फिर एक बच्चे से क्या होता है, एक बच्चे से बोला था कि आप इन टिकट को पिक करो और एक एक करके कमेटी को दे दिया जाता था। ये हो गया फाइनली। अब बचता है हमारे पास क्या, China under Tang dynasty. China की बात की यहाँ पे जो चाइना है एक तरह से एम्पायर स्टेबलाइज हुआ अंडर द थांग डायनेस्टी, जो कि पावर में रही करीब 300 साल पहले तक, from the seven to tenth century में। इसकी जो कैपिटल है जियांग, एक तरह से one of the largest city है वर्ल्ड की, जिसमें तुर्क ने, ईरानियन ने, इंडियंस ने, जापानीज़ ने और कोरियंस ने विजिट किया है। जो थांग एम्पायर है वो एडमिनिस्टर्ड किया गया था ब्यूरोक्रेसी जो जिनको रिक्रूट किया जाता था एक एग्जामिनेशन के द्वारा, और ये जो एग्जामिनेशन है वो सबके लिए ओपन था जो भी इसमें अपीयर होना चाहते थे। और इस तरह से ऑफिशियल्स को सेलेक्ट करने का जो प्रोसेस था वो तब तक चला जब तक कि प्रोसेस चेंज नहीं हो सका। कब तक, मतलब 1911 तक। तो ये चैप्टर जो है हमने ख़त्म कर लिया है। आई होप आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.